क्या आपने दोस्तों आलू की सब्ज़ी इस तरीके से बनाई है? ये आलू की सब्ज़ी झटपट बन जाती है पाँच मिनट में, इसको ज़्यादा समय नहीं लगता है बनाने में। और टिफ़िन के लिए तो ये रेसिपी एकदम परफेक्ट है। तो देखिए आज मैंने क्या बनाया, आज ये मैंने बनाया है सिंपल से आलू की सब्ज़ी, लेकिन तरीका दूसरा है। तो चलिए देख लेते हैं इसको मैंने कैसे बनाया है। तो जय श्री कृष्णा दोस्तों, मैं मोनिका अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। तो चलिए हम ये सब्ज़ी बना लेते हैं और पाँच मिनट में बनने वाली सब्ज़ी पाँच से सात मिनट ही से लगता है, ज़्यादा समय लगता ही नहीं है। तो अपनी गैस चालू कर दिया, उसके ऊपर रख दिया कढ़ाई। कढ़ाई मैंने वही ले लिया, मैंने इसमें पकौड़े छाने थे तो मैंने वही कढ़ाई ले ली, थोड़ा सा इसमें रिफाइंड भी है। और देखिए ये ले लिया मैंने आलू, ये चार मीडियम साइज़ के आलू मैंने कट कर लिया, उनको ऐसे लंबा लंबा कट कर, कर लेना है। आपको भी इसी तरीके से ये कट कर लेना है, तभी ये सब्ज़ी बहुत स्वादिष्ट बनेगी। अगर आप इसको वैसे कट करते हैं जैसे ट्रायंगल में, तो उस टाइप से इसको कट नहीं करना है, आपको इसी तरीके से कटना है, कट करना है। मैंने धुल के साफ़ करके कट कर लिए हैं। कढ़ाई में तेल डाल दिया, तेल गर्म होने के बाद ये ले लिया है मैंने पंच फोरन जिसको बोलते हैं, इसमें है अजवाइन, सौंफ, धनिया, जीरा और मेथी दाना, और थोड़ा सा मैंने हींग भी ऐड किया हुआ है इसमें। तो मैंने ये सब इसमें ऐड कर दिया। उसके बाद थोड़ी सी कलौंजी ले ली है, जिसको मंगरेल भी बोलते हैं या फिर काला जीरा जिसको बोलते हैं, तो ये भी मैंने इसमें ऐड कर दिया। और उसके बाद इसमें सिंपली कर देंगे अपने आलू ऐड। तो आलू में अभी हमें कुछ भी मसाला नहीं है डालना है। आलू में हम क्या करेंगे कि आलू को डालने के बाद इसको अच्छे से भून लेंगे और हम इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे। ये सब्ज़ी बहुत टेम्पटिंग बनती है, इवनली पूड़ी पराठे के साथ तो एकदम मस्त लगती है। और आप कहीं ट्रैवल में जा रहे हैं, सूखी सब्जी है तो आप इसको आराम से कैरी कर सकते हैं, बहुत ईजीली लेके जा सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। बेसिकली हम बना रहे हैं अचारी आलू, तो जो कि बहुत टेस्टी लगते हैं। जिसको अचार खाने का शौक़ है ना, जो पसंद करते हैं अचार खाना, उनको ये अचारी आलू बहुत पसंद आएंगे। जो लोग नहीं भी खाते उनको भी ये बहुत पसंद आने वाली है रेसिपी। उसके बाद मैंने इसमें थोड़ी सी हल्दी ऐड कर दी है और हम आलू को भूनते जाएंगे और इसमें मसाले ऐड करते जाएंगे। इसी टाइप से ये सब्जी बनाई जाएगी। तो देखिए थोड़ा देर भून चुका है, नमक वगैरह हम इसमें अभी ऐड नहीं करेंगे, नमक वगैरह हम बाद में ऐड करेंगे। तो मैंने इसमें थोड़ा सा धनिया पाउडर भी ऐड कर दिया है और ऐड करने के बाद इसको क्या करेंगे, लगातार चलाते हुए भून लेंगे, क्योंकि हमने पानी का इस्तेमाल इसमें नहीं किया है, इसीलिए आलू को तले से लगने का डर रहता है, इसलिए आप इसमें बीच बीच में अच्छे से चलाते रहें। और इसको तब तक चला ले, मतलब पका लेना है जब तक ये गोल्डन से सच तीन पे ना आ जाए ना, कलर सा ना आ जाए गोल्डन। अभी इसमें हम करेंगे अपना नमक ऐड। कम से भी कम इससे हमने पाँच से पाँच से छः मिनट भून लिया है, उसके बाद इसमें नमक ऐड कर दिया। कहें तो कम से भी कम हमने इसको एटी परसेंट तक कुक कर लिया था, तब इसमें हमने नमक ऐड किया। अगर नमक हम पहले ही ऐड कर दे तो फिर पानी रिलीज़ कर देता है और उसके बाद क्या होता है कि आलू जो है ना तले से चिपकने लगते हैं। और इस सब्जी को बनाने के लिए ना भारी तले की कढ़ाई या फिर किसी भी बर्तन का इस्तेमाल कीजिएगा।
अभी हम इसके लिए एक ड्राई मसाला बना लेते हैं, जो इसको बहुत चटपटा सा और तीखा सा फ्लेवर देगा। तो इसमें हमने डाला है, और ये बिना लहसुन प्याज वाली भी रेसिपी है, जो लोग लहसुन प्याज नहीं खाते वो भी इसको ट्राई कर सकते हैं। तो मैंने डाला इसमें थोड़ा सा चाट मसाला, कश्मीरी लाल मिर्च थोड़ी सी कलर के लिए, जिससे कि कलर अच्छा आएगा। थोड़ा सा डाला इसमें किचन किंग मसाला। आप चाहो तो किसी भी फ्लेवर का बना सकते हैं इसको, जैसे कि पाव भाजी मसाला वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट मैंने आज इसको ऐसे सिंपली बनाया जैसे मेरे घर में बनता है। थोड़ा सा एक पिंच डाल दिया इसमें हींग, कि ऊपर से हींग का जो फ्लेवर होता है ना वो बहुत अच्छा आता है। और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे हम थोड़ी सी नॉर्मल मिर्ची तीखेपन के लिए, क्योंकि वो तो हमने कलर के लिए यूज़ किया है कश्मीरी लाल मिर्च। तो सभी चीज़ों को मिक्स करके इसके बाद जो हमारे आलू पक चुके हैं एट्टी परसेंट, उसके ऊपर इस मसाले को हम डाल देंगे। तो ये देखिए आलू हमारे पक चुके हैं और आप देख पा रहे हैं हल्का सा गोल्डन सा कलर इन पे आ गया है। बस इसी टाइप के हमें आलू ये चाहिए होंगे। देखिए मैं पूरा तोड़ के देख रही हूँ कि ये हमारे आलू पके हैं कि नहीं पके हैं। तो एकदम हमारे आलू परफेक्ट पक चुके हैं। अभी ये मसाला ऐड कर देंगे और मसाला ऐड करने के बाद एक बार मिक्स करेंगे और हमारी सब्जी हो गई है बनकर डन। बस इसको एक से दो मिनट और भून लेंगे जिससे कि मसाले अच्छे से भुन जाए। उसके बाद हमारी सब्जी डन हो चुके हैं। तो आपने देखा कितने झटपट हमारी सब्जी बनकर रेडी हो गए है। कुछ भी ना मसाला ऐड करना है, ना कोई मसाला पीसना है, ना लहसुन प्याज काटने का झंझट है, कोई टेंशन नहीं है। बहुत झटपट सब्जी बनने वाली है ये। आप इसी तरीके से अचारी भिंडी बना सकते हैं, अचारी अरबी बना सकते हैं, अचारी बैंगन बना सकते हैं। तो ये देखिए मैं आज मैंने लंच बॉक्स के लिए बनाया, जैसे कि मैंने मैंने बताया कि ये सुपर टेस्टी सब्जी जो है मैंने लंच के लिए बनाई है। तो मैं हस्बैंड का लंच पैक करने लगी हूँ और ये मेरा कुकिंग लंच व्लॉग आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। अगर थोड़ा भी, थोड़ी भी मेरी वीडियो हेल्पफुल लगती है देखने के बाद तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और हाँ, अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए। तो ये रख दिया मैंने बीटरूट सलाद में और थोड़ी सी मसाला छाछ बनाई थी, बूंदी छाछ भी इसको बोल सकते हैं। और इसमें रख दिया मैंने ये रोटी और इसके साथ रख दूँगी मैं नींबू। तो कैसी लगी मेरी आज की लंच की रेसिपी मुझे कमेंट करके बता सकते हैं आप। देखिए एक हेल्दी मील देना हमारा कर्तव्य होता है, हस्बैंड हो या फिर बच्चे हों, अच्छे से हम खाना प्रॉपर बना के देते हैं तो हमारे भी मन को संतुष्टि रहती है कि हमने बच्चों को या फिर हस्बैंड को कुछ हेल्दी और अच्छा बना कर दिया। और होम होम मेड फूड जो होता है ना वो तो हमेशा ही अच्छा होता है। जैसे कि होता है कि बाहर के खाने से तो ना घर का फ्राइड खाना भी हेल्दी ही होता है। तो ये देखिए मैंने अपन ये अपना लंच बॉक्स पैक कर दिया और कांच की जो मैंने बोतल में जो मसाला छाछ, बूंदी छाछ बना के रखी है ना, मैं इस पर क्या करती हूँ कॉटन का कपड़ा लगा देती हूँ, जिससे कि क्या होता है कि वो दूर जाते हैं तो इधर उधर बोतल लगती है ना तो टूटने का डर नहीं, कांच है तो टूटने का डर रहता है, इसीलिए मैं क्या करती हूँ इसमें कॉटन का कपड़ा लगा देती हूँ इस तरीके से और इसके ऊपर डाल देती हूँ रबड़, जिससे कि वो बैग में ले जाएँ, अगर दचकी वगैरह स्पीड ब्रेकर वगैरह आते हैं ना तो उसमें उनको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए जय श्री कृष्णा दोस्तों, bye bye, thanks thanks for watching.